Hello everyone, welcome to a new vlog. अभी बजे हैं सुबह के छः और बाहर देखिए कितना अंधेरा है और थोड़ी थोड़ी ठंड भी हो रही है। मैं रूम से बाहर निकली तो यहाँ पे बड़ी वेट कर रहा था मेरा और मैं उसको बुला रही थी कि आ जाओ मेरे साथ साथ, पर वो थोड़ा सा नींद में था तो वो वहीं पे बैठे रहना प्रेफर किया। तो मैं चली किचन के ओर क्योंकि मुझे बनानी होगी सुबह की कॉफ़ी और फिर मुझे बनाना होगा बेटे के लिए ब्रेकफास्ट और स्कूल का टिफ़िन। आज अबाउट टू एंड हाफ या तीन साल बाद उसका पहला दिन स्कूल का है, आ, क्योंकि इससे पहले वो जो भी कर रही थी वर्चुअल कर रही थी। तो यहाँ पे मैं फिर से आ गई हूँ बड़ी को थोड़ा सा प्यार करने के लिए और वहाँ पे इस मैंने कॉफ़ी चढ़ा दिया है, पानी गर्म करने के लिए रख दिया है और इसके मैं पॉज जब भी देखती हूँ ना पॉज हटा लेता है, पता नहीं क्यों उसको पॉज किसी के हाथ में देना नहीं पसंद। तो फिर भी अभी भी वो नींद में है, कभी सोफ़ा कभी फ्लोर इसमें सो ही रहा है। तो मैंने अभी शुरू कर दिया है बनाना स्कूल का टिफ़िन। आ, तो मैं उसको सैंडविच दे रही हूँ, इसलिए मैंने ककड़ी और फिर टमाटर और प्याज आ, इसको स्लाइस करके फिर ब्रेड में चीज़ डाल के आ, और थोड़ा सा ब्लैक पेपर और सॉल्ट डाल के और टमाटो सॉस डाल के मैं उसको सैंडविच बना दूँगी। बचपन में ना ये टिफ़िन में ले जाती थी आ, स्कूल में, और स्कूल लाइफ में ना मुझे ये टिफ़िन बिल्कुल पसंद नहीं था, पता नहीं क्यों। मुझे सैंडविच देखते ही गुस्सा आ जाता था मम्मी के ऊपर कि ये क्यों बना के दे, पराठा क्यों नहीं बनाया या फिर वो पोहा क्यों नहीं बनाया वैसा करके। पर मेरी बेटी को लकीली बहुत पसंद है क्योंकि ये सबसे आसान है बनाना, सुबह उठ के जल्दी जल्दी में ये बनाओ ना सबसे ईजी हो जाता है। तो मैं झटपट बना लेती हूँ और फिर उसका टिफ़िन पैक करने लग जाती हूँ। और मैंने यहाँ पे ऑमलेट बनाने के लिए रख दिया है और मैंने इसका सैंडविच भी पैक कर लिया, इसको टिश्यू पेपर में रैप करके मैंने इसको टिफ़िन बॉक्स में डाल दिया है। और फिर आज लंच में जो फ़िश बनाऊंगी, क्योंकि वो फ्रीज़र में रखा हुआ है तो आ, कुछ करने से पहले मैं सबसे पहले इसको पानी में भिगो देती हूँ ताकि खाना बनाते बनाते ये नरम हो जाए और मैं इसको फ्राई कर पाऊँ। और टिफ़िन में मैं इसका गमीज़ और कैल्शियम का जो भी गमीज़ होता है मैं उसको दे देती हूँ ताकि उसके पीछे ना पड़ा रहना पड़े और स्कूल में और आसानी से खा लेता है।
और मैंने फिर एक मौसम्बी भी कट कर लिया और उसको थोड़ा सा टिश्यू पेपर में आ, मैंने उसको वाइप ऑफ कर लिया क्योंकि इसमें पानी छोड़ रहा था। तो फिर मैं उसको टिफ़िन बॉक्स में डाल दूँगी तो वो अच्छे से रहेगा। फिर मैंने तीतू को सुबह नींद से उठ जगा दिया और उसको मैंने दे दिया है दूध और एक केला और दूध में मैंने डाला था हॉर्लिक्स और यहाँ पे मेरे हस्बैंड भी रेडी हो गए और सुबह सुबह उसको जाना पड़ रहा है क्योंकि उसको भी आदत छूट गई ना, वर्क फ्रॉम होम है तो थोड़ा देर से उठने की आदत हो गई अभी। और यहाँ पे बड़ी देख रहे हैं कि क्या हो रहा है क्योंकि बहुत दिनों बाद सब लोग निकल रहे हैं। और यहाँ पे तीतू थोड़ा शाई हो रही है क्योंकि उसका पहला दिन है स्कूल का। <laughs> वो हंस रही है, पता मैं पूछ रही तो क्या हो गया तो कुछ रिस्पॉन्स नहीं कर रहे। और मेरे हस्बैंड के हाथ में जो दो बैग्स हैं वो स्कूल सप्लाईज है जो स्कूल में देना होता है हर साल। और यहाँ पे हम निकल पड़े स्कूल की ओर और, अभी काफ़ी दिन की लाइट आ गई है और अभी भी हंसी जा रही है क्योंकि वो मनी मन बहुत शाई हो रही है और मैं उसको छेड़ रही थी कि क्या हुआ क्या हुआ करके। और ये है ना हाई स्कूल, तो इसको क्रॉस करके अगर हम राइट में जाएंगे तो आ जाएगा एलिमेंट्री स्कूल, क्योंकि यहाँ का स्कूल सिस्टम है ना तीन हिस्सों में बांटा हुआ है, एलिमेंट्री, मिडिल स्कूल और हाई स्कूल। हर एक स्कूल में ग्रेजुएशन होता है, मतलब पहले एलिमेंट्री स्कूल से ग्रेजुएट हो, फिर उसके बाद मिडिल स्कूल, फिर उसके बाद हाई स्कूल। और हर स्कूल में से जब आप पास करके निकलते हो ना तो एक ग्रेजुएशन सेरेमनी भी होती है। तो जब किंडरगार्टन से प्री के में थी वो, तो उसके बाद जब के टू फाइव मतलब एलिमेंट्री में आई तो उनका उसका भी ग्रेजुएशन पार्टी हुआ था। तो अभी हम ऑलमोस्ट आ गए हैं स्कूल की तरफ। और ये है उसका क्लासरूम और ये रहा उसका क्लास टीचर। और क्लासरूम बहुत प्यारा लग रहा था। फिर हमने थोड़े से स्नैप लिए और ये क्लिपिंग है जब वो वापस आई तब, क्योंकि वापस वो बस में आई थी। तो आज का व्लॉग यही था।